नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं विजय। बच्चों आज हम paper third BSc final paper third discrete mathematics में चैप्टर नंबर टू लेकर के आए हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अभिकलनीयता एवं औपचारिक भाषाएं, COMPUTABILITY AND FORMAL LANGUAGES, इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्यारे बच्चों। ठीक है, तो आइए देखें आज क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिला है और इसका पीडीएफ ऐप vijaysirclasses में अपलोड होगा। यदि आपने हमारा ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो ये क्यूआर कोड दिया है, आप डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए प्यारे बच्चों, आज का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करें, अभिकलनीयता और औपचारिक भाषाएं, COMPUTABILITY AND FORMAL LANGUAGES। बच्चों सबसे पहला तो क्वेश्चन है भाषा क्या है, इसके बारे में आपको करना है। वाक शैली, संरचना, व्याकरण क्या है समझाइए, है ना। ये सब क्वेश्चन, मान लो G is equal zero one S S S tends to one one S S tends to zero एक व्याकरण है, एल जी का निर्धारण करना है। ठीक है, यदि G is equal zero one S S S zero S one S tends to one एक व्याकरण है तो एल जी का निर्धारण कीजिए। भाषा L is equal A A A A A B B B B A A B B B के लिए व्याकरण की संरचना कीजिए। भाषा L is equal A I B I two B power two I is such that I is greater than equal than के लिए व्याकरण की संरचना कीजिए। भाषा L is equal X such that X belongs to A B, है ना, स्टार एक्स में ए डैश एस की संख्या बी डैश एस की संख्या के बराबर है के लिए व्याकरण की संरचना कीजिए। ये सब क्वेश्चन है प्यारे बच्चों। देखिए भाषा L is equal A I B J such that I J is greater than equal than one I not equal J के लिए व्याकरण की संरचना करना है। भाषा L is equal A power M B power N such that m not is equal n, m is greater than equal than n is greater than, sorry, m is greater than n is greater than equal zero के लिए व्याकरण की संरचना कीजिए। ये देखो ये क्या है बच्चों, शब्द इलाहाबाद में नौ अक्षरों को कितने प्रकार से विन्यास किया जा, संचय है ये। ये देखिए n का मान ज्ञात कीजिए टू है ना, N P two plus fifty is equal to N P two, ये क्या हो गया क्रमचय। सिद्ध कीजिए, बिल्कुल इसको करना N C R plus N C R minus one is equal N plus one C R. कितने तरीकों से पांच व्यक्तियों की एक कमेटी सात पुरुषों एवं चार महिलाओं से बनाई जा सकती है जिसमें कम से कम दो महिलाएं अवश्य हो, है ना। ये सब बिल्कुल करके जाना है। दर्शाइए कि two N plus two C N plus one is equal to N C N plus one plus two two N C N plus two N C N minus one. ठीक है, एक पासे फेंक को फेंकने पर समसंख्या आने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। दो पासे को एक साथ फेंका जाता है, पासों के ऊपरी फलक पर अंकों का योगफल सात आने की घटना की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। ताश के बावन पत्तों में से छह पत्ते, ये सब पढ़ चुके हो बच्चों, आप कर सकते हो आराम से। पत्ते अदिशा निकाले जाते हैं, निम्न घटनाओं की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तीन लाल तीन काले हो, तीन बादशाह तथा तीन बेगम हो। इसी प्रकार नेक्स्ट हमारा किसी अधिवर्ष में तिरपन बुधवार के होने की क्या प्रायिकता है, है ना। किसी लीप वर्ष में तीन पर रविवार होने की, माने कोई भी दिन के लिए आ सकते हैं, तिरेपन के लिए, है ना, बुधवार हो, शुक्रवार हो, शनिवार हो, जो भी हो।
इसको करना है, एक घटना के घटने की प्रायिकता दूसरे घटने की घटने की प्रायिकता का वर्ग है, किंतु पहले घटना की प्रतिकूल संयोग अनुपात दूसरी घटना के प्रतिकूल संयोग अनुपात का घन है। प्रायिक प्रत्येक की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। ये एक थ्योरम है, यदि E1 और E2 कोई दो घटनाएं हैं तब घटना E1 या E2 के घटने की प्रायिकता P E1 union E2 is equal P one plus P two minus P E one intersection E two. ये सब करके जाना है। एक कॉलेज में 25% विद्यार्थी गणित में, 15% विद्यार्थी भौतिक शास्त्र में और 10% विद्यार्थी गणित और भौतिक शास्त्र दोनों में फेल हो जाते हैं। एक विद्यार्थी यदि चुना जाना चुना जाना है, ठीक है। देख लीजिएगा बच्चों, इसके नीचे का नहीं लिखा है, दो और आएगा, है ना। गणित में फेल है तो भौतिक में फेल होने की प्रायिकता क्या है, भौतिक में फेल है तो गणित में फेल होने की प्रायिकता क्या है, गणित और भौतिक दोनों में फेल होने की प्रायिकता क्या है। तो ये टाइपिंग में लिखा नहीं गया है, यहाँ पर और आएगा, आपको बता देता हूं, ठीक है। इस अधूरा क्वेश्चन है, आप कर लीजिएगा, आपके बुक में दिया हुआ है। नेक्स्ट हमारा है, किसी घटना के प्रतिकूल संयोगानुपात पांच अनुपात दो है तथा किसी दूसरी घटना के अनुकूल संयोगानुपात छह अनुपात पांच है। यदि दोनों घटनाओं परस्पर स्वतंत्र हो तो कम से कम एक घटना के होने संयोग होने, है ना, घटना के होने का संयोग ज्ञात कीजिए, ठीक है प्यारे बच्चों। ये देखिए, ए बी और सी लक्ष्य को भेदने के लिए निशाना लगाने लगाते हैं। ए बी पांच में से तीन बार, बी पांच में से दो बार, सी चार में से तीन निशाने लगाते हैं। निम्नलिखित घटनाओं की प्रायिकता ज्ञात करें, उनमें से ठीक दो निशाना लगाते हैं, कम से कम दो निशाना लगाते हैं, ठीक है ना। ये सब करना है आपको। ये देखो, बच्चों में तीन समूह में क्रमशः तीन लड़कियां और एक लड़का, दो लड़कियां और दो लड़के हैं, एक लड़की और तीन लड़के अंतर्विष्ट है। प्रत्येक समूह में से एक बच्चे का चुनाव करना है, यादृच्छा करना है। यादृच्छा दर्शाई कि चुने गए तीन बच्चों में से एक लड़की और दो लड़के होने की संभावना तेरह बट्टे बत्तीस है। ये चेस बोर्ड वाला क्वेश्चन करके जाइएगा। एक चेस बोर्ड से यदृच्छा चार वर्गों को चुना जाता है, उनके विकर्ण में होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। पचहत्तर प्रतिशत मामलों में ए सत्य बोलता है, अस्सी प्रतिशत मामलों में बी सत्य बोलता है। कितने प्रतिशत मामलों में दोनों एक दूसरे के तथ्य को कहने में एक दूसरे का विरोध करते हैं, कंट्राडिक्शन होता है, ठीक है। देखिए पूरा क्वेश्चन यहाँ पर दे दिया हूं प्यारे बच्चों, है ना, आप कर लीजिएगा। एक थैले में तीन काली और चार लाल गेंदे हैं, एक बार में अदृश्य गेंद, ये एक एक बार प्रैक्टिस करेंगे तो कभी भी बन सकता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, इसलिए दिया गया। उन्हें वापस नहीं रखा जाता। इसकी क्या प्रायिकता है कि पहली गेंद काली जबकि यह गेंद, है ना, यह ज्ञात कीजिए कि दूसरी गेंद लाल है। तीन एक समान थैले में से क्रमशः एक सफेद, दो काली गेंदे, दो सफेद और एक काली गेंदे और दो सफेद और दो काली गेंदे, एक थैले का चुनाव करके गेंद निकाली जाती है, सफेद है ना मिलती है। इसके थैले, तीसरे थैले से आने की प्रायिकता क्या है। तीन सिक्के में जिसकी आकृति सर्वसम है उनमें से एक सच्चा और अन्य दो झूठे हैं और शीर्ष मिलने की प्रायिकताएं क्रमशः एक बटे तीन और दो बटे तीन है। एक सिक्के का चुनाव यदृच्छा किया जाता है और दो बार उछाला जाता है। यदि दोनों ही बार शीर्ष मिलता है तो प्रायिकता क्या होगी कि सच्चा सिक्का ही चुना गया था।
किसी महाविद्यालय के प्राचार्य के खुश रहने की प्रायिकता 0.6 है तथा खुश रहने पर किसी प्रोफेसर की बात मानने की प्रायिकता 0.4 है। यदि वह खुश नहीं है तो बात मानने की प्रायिकता 0.1 है। यदि वह प्राचार्य एक दिन के किसी प्रोफेसर की बात मान लेता है तो इसकी प्रायिकता क्या है कि वह खुश है। तो ये सब क्या है, बेस थ्योरम करके है, है ना, उससे आपका बनेगा क्वेश्चन जितने भी है, ठीक है ना। तो याद रखिएगा प्यारे बच्चों, ये सब क्वेश्चन आपको करना है, बेस थ्योरम का क्वेश्चन है, याद रखिएगा। ठीक है प्यारे बच्चों, ये बेस थ्योरम का क्वेश्चन है, बिल्कुल कर लीजिएगा, बहुत बढ़िया बनेगा। ये सब आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा है, याद कीजिएगा बेस थ्योरम, तो बिल्कुल आसानी से। यदि आपको यहाँ पर समझ में नहीं आ रहा है तो आप क्लास ट्वेल्थ का बुक निकालिए, पूरा आपको मिलेगा। ठीक है प्यारे बच्चों, तो हमने ऐसे तो यहाँ पर थर्टी दिए हैं, है ना, आप प्रैक्टिस कर सकते हो, लेकिन इसमें से मेन इंपॉर्टेंट को ही आप करना है। ठीक है, तो प्रैक्टिस करते रहिए, प्रैक्टिस करने से बेहतर है प्यारे बच्चों। ठीक, तो चलिए आज का क्लास हम यहीं तक रखते हैं। ठीक है, इसका पीडीएफ ए vijaysirclasses में अपलोड होगा। धन्यवाद प्यारे बच्चों, नमस्कार।